हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग जानने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट chandrayaan. जी हाँ दोस्तों, इस बार बारहवीं के बाद जो भी बच्चे एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं, चाहे वो जेई का हो या फिर एसएससी का या और भी ऑल india के जो एंट्रेंस एग्जामिनेशंस होते हैं, क्वेश्चन ज़रूर आने वाले हैं। Chandrayaan 1 जो कि 2008 में लॉन्च किया गया था, उसके बाद समय आया था जब Chandrayaan 1 ने Chandrayaan 2 को 2018 में Chandrayaan 2 ने उसको रिप्लेस किया था। तो 2018 और 2008 के बाद में अब 2023 में Chandrayaan 3 जो कि अभी ऑर्बिट में जा चुका है और अपना सफ़र आगे तय कर रहा है, इसका कंपैरिजन भी पूछा जा सकता है अमेरिकाज लूनर मिशन 1960 के साथ किया जा सकता है इसको। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस बात से गर्व भी महसूस करते हैं, प्राउड इंडियन फील करते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानने भी आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। आप अगर एग्ज़ाम दे रहे हैं तो भी अच्छी बात है, और अगर नहीं भी दे रहे हैं तो अपने देश के बारे में जो कि Chandrayaan 3 की इन्फॉर्मेशन है वो आपको हम यहाँ पर देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है first lunar mission, that is Chandrayaan 1। It was the first Indian mission to the moon that was successfully launched on twenty second of October 2008। इसमें जो रॉकेट यूज़ किया गया था ये था P S L V X L C one one, और इसको 2 साल के लिए लॉन्च किया गया था और इसको isro द्वारा ही लॉन्च किया गया था। उस ज़माने में 2008 में इसकी जो कॉस्ट थी वो 386 करोड़ थी। जी हाँ दोस्तों, 386 crore. The mission's greatest achievement was the discovery of water molecule on the moon. तो दोस्तों, इस मिशन ने पानी के जो मॉलिक्यूल्स थे उसको ढूंढा था मून के ऊपर में। तो क्वेश्चन आ सकता है P S L V X L C eleven के बारे में। तो चलिए अभी देखते हैं मिशन मून Chandrayaan 2। इसकी कीमत थी 978 करोड़ यानी 143 मिलियन और लॉन्च डेट था 22 जुलाई 2019 का। तो ये Chandrayaan 2 जो था ये 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था और इसकी कॉस्ट जैसा कि आपने देख ली 143 मिलियन थी। ये 52 million is the cost of G S L V M K three. ये G S L V M K three से लॉन्च किया गया था। ये जो व्हीकल था इसके ऊपर डाल करके इसको भेजा गया था और एक्सपेक्टेड डेट था landing on moon was 6 September 2019। इसका जो orbiter था और जो lander था, lander का नाम था Vikram और rover का नाम था प्रज्ञान। ये चीज़ें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो एक तो इसका नाम है, lander का नाम है Vikram और rover का नाम है प्रज्ञान। तो जो 88 मिलियन का बजट था वो था सिर्फ orbiter, lander और rover का मिला के, और 52 मिलियन कॉस्ट थी G S L V M K three जो लॉन्च व्हीकल है उसकी। तो ये दोनों के बारे में आपको क्वेश्चन आ सकता है। और इसका जो एक्सपेक्टेड डेट था वो था 6 सितंबर 2019। इसके बारे में भी आपको क्वेश्चन आ सकता है। Chandrayaan मिशन में ये तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अब आ रही आती है Chandrayaan 3 की, जो अभी निकल चुका है 2023 में। अभी इसमें लैंडिंग साइट जो है वो थोड़ी चेंज की गई है, बट उसका कोऑर्डिनेट बहुत थोड़ा सा ही चेंज किया है। पिछले वाले में इसको डैमेज कर दिया था उतरते समय, इसलिए वो कोऑर्डिनेट थोड़े से चेंज किए गए हैं। और साथ ही साथ ये जो पेलोड लेकर के जा रहा है 1752 केजी, ये जो पेलोड है इसके अंदर में है रंभा, I L S A, उसके साथ साथ में एल I B S यानी laser induced breakdown spectroscope, alpha particle X-ray spectrometer यानी ए पी एक्स एस और spectropolarimetry of habitable planet earth यानी शेप। तो इन सभी चीज़ों को लेकर के जो मून का एटमॉस्फेयर है उसकी स्टडी करने के लिए, उसका जो mineral composition है, उसकी जो रेगोलिथ है, इसको पूरे को स्टडी करने के लिए ये पेलोड को अपने साथ लेकर के। तो दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन। और साथ ही साथ में लॉन्च व्हीकल जो है इसका वो है मार्क थ्री यानी L V M three, two solid fuel strap on boosters जो कि one liquid fuel core stage है एंड क्रायोजेनिक अपर स्टेज है। इसको टोटल लेंथ है 43.5 मीटर्स, इसको लेकर के ये जा रहा है। और ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है एल वी एम थ्री के बारे में। तो एल वी एम थ्री जो है ये लिफ्ट ऑफ कैरिंग कर रहा है थ्री नाइन डबल ज़ीरो के जीज़ यानी थर्टी नाइन हंड्रेड के जीज़ Chandrayaan 3 को। और इसके पेलोड्स के बारे में हमने आपको बता ही दिया है। तो दोस्तों ये वाले जो क्वेश्चंस हैं ये chandrayaan के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और आप लोग इनको ज़रूर याद रखिएगा। तो दोस्तों तीनों के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल चुका है, Chandrayaan 1, Chandrayaan 2 और Chandrayaan 3 के बारे में। और हमारे पास में जो डेटा अवेलेबल है अमेरिका's लूनर स्पेस के बारे में, तो उसका कंपैरिजन इस तरह है कि Chandrayaan 1 जो 2008 में लॉन्च हुआ था उसका कॉस्ट था 386 करोड़ यानी यूएस डॉलर 52 मिलियन। Chandrayaan 2 2019 में लॉन्च हुआ जिसका कॉस्ट था 978 करोड़ यानी 128 यूएस डॉलर मिलियंस। और Chandrayaan 3 जो 2023 में लॉन्च हो रहा है इसका है 615 करोड़ यानी 75 मिलियन। लेकिन ये टोटल जो बनता है ये one seven one nine seven nine crore यानी 255 मिलियंस ही बनता है, which is equal to US dollar 255 millions only. जबकि अमेरिका's लूनर मिशन का जो कॉस्ट था इन 1960, 1960 में यह 25.8 बिलियन था, which is approximately 178 billion in today's dollars value, यानी 178 बिलियन के अगेंस्ट में हमारे तीनों, तीनों के तीनों को मिला करके भी 255 मिलियंस ही होते हैं। तो दोस्तों ये एक बहुत बहुत ही प्राउड फीलिंग है जब हमारा Chandrayaan 3 जो कि लॉन्च हो चुका है और वो अपने ऑर्बिट में सक्सेसफुली जा चुका है। बस अब वेट है, भगवान से उम्मीद करते हैं कि वह सही तरह से मून के ऊपर लैंड करके बहुत सारी जानकारी मानव हित में जारी करे और वहाँ से हमें एक नए स्वर्णिम युग का आगाज़ कराए और भारत को एक शक्ति के रूप में, एक सुपर पावर के रूप में इस्टेब्लिश करने में मदद करे। narendra Modi जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद, isro का भी बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।